हलो गाईज वलकम बाक मैं हूँ संजीब पांडे और आप देख रहे हैं एड्यूयाब और 10 टर्म 1 के जो में एक्जाम्स है बहुत जल्दी शुरू हो रहे हैं बहुत जल्दी मतलब बहुत ही जल्दी अब जारा समय नहीं बचा हुआ है बच्चों को बहुत सारी कन्फ्यू इसको हम कैसे बहतरीन इस्तबाल में ला सकते हैं कि हम अपने उस बड़े वाले एम को हासल कर सके जी हां एम जो है ना मतलब तुमको चाहे जो भी मार्क्स दिमाग में रखा है थोड़ा सा और बढ़ा की ही रखो तो इफ इडिस लेक तुमको 90 95 वाटेवर यू हाव एम एम को थोड़ा ऊपर कर दो विकॉस उसी के वेशिस पर बच्चा जो है ना 99 भी लाता है ठीक है और वो तुम में से कोई होता ह है और तुम लेकिन लेकिन अगैर क्या ही बुरा ही है और यहां पर बात करते हैं दिक्कत है क्या क्या आती है वह आपको बतांगा तो चलते हैं और वह बहुत ही इंपोरhor लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टन चीज है जो में को आपको शेयर करनी है एक चीज में आपको देखो यहीं पर चलते हैं देखो यह लाना सबको है है ना कुछ ने कुछ यहां पर बड़ा वाला एम आपने लखा हुआ है जो शायद लगता है कि यहार मेरी उकात के बाहर है ऐसा भी लग सकता है ठीक है अब उसके लिए जो चीज चाहिए होती है ना वो किसी को नहीं करनी होती है आपको डिस्ट्राक्ट होना है आपको फाल्टू के वीडियोस देखने है आपको सारा कुछ करना है उसके बाद में यह लाना है how is that possible एक कहावत है ना कि everybody wants to go to heaven but no one wants to dying है ना सबको जाना है पर बढ़ना किसी को नहीं है यह मांस सबको लाने है पर यह सारी चीज़ें जो है ना यह नहीं चाहिए hard work नहीं करना ठीक है discipline के साथ consistency के साथ पढ़ाई नहीं करना ठीक है planning नहीं करना और यह assume करना कि हाँ भाई मैंने जो किया है ना वो सब सही है अब आप चाहते हो कि इस बार कुछ डिफरेंट रिजल्ट आए लेकिन आप कर्म ही रहे हो जो आप अब तक करते आए हो how is that possible man कुछ तो अलग करना पड़ेगा ठीक है तो आईए चलते हैं पहले थोड़ा परेशानी नहीं देख लेता है लास्ट में बहुत ही जबरतस चीज़ है I want to share it okay अब देखो पढ़के नहीं हुआ ठीक है पढ़के नहीं हुआ अब देखो यह इसमें से तुम्हारा एक आज रिसन तुम्हारा होगा इसमें से ठीक है पढ़ा है पर डर लग रहा है बहुत सारे बच् कुछ गा ठीके मेरगे मेरा में भौलज चल रहा है ठीक है अब वो प्रॉब्लम सच्सेड हो भी सकता है ठीक है आफिर ऐसा है कि बस और क्रिएट हो गया है दोनों चीज़ें हो सकती है ठीक है प्रॉब्लम्स हो भी सकता है तो उसके पूर में पॉइंट कहना चाहूंगा ठीक है इस वाले के ओपर भी आ रहा है वह जो लास्ट में लाइन करो नहीं इसका पहुत तगड़ास वाला उसमें सल्यूशन होगा ठीक है मेरे पास वह वाली किताब नहीं है मैं एवरेज बच्चा हूं यह तो यह वाला कैटेगरी तो उसने खुद ही डिफाइंड कर दिया तो तुम क्यों वह कोशिश कर चोड़ दू राइट एवरेज बच्चे हो किसने बता दिया तुमको कोई एवरेज नहीं होता अब आते हैं अपने में जो जिसी इसके ओपर यह वीडियो है वो मैं आपको बता रहा हूं जो भी तुम्हारे दे मां में चल रहे ना इसके अलाव ही कोई स्कूश्चन मुझे कमेंट करके बताना लेकि उस सबका सल्यूशन यही पर और यही वाली पार्ट में यहां पर मैं कुछ आपको बता हूं ठीक है पहले देख लो कि एक एवरेज रिजल्ट और एक आउटस्टेंडिंश रिजल्ट ठीक है यह एक जिसने अपने आपको एवरेज कह दिया और जो अपने आपको आउटस्टेंडिंग मानने लगा मतलब इस इस लाइक ऑर कॉवर दोस्तों के साथ अभी इस समय यह ना ऐसा टाइम है जो meditate करने वाला है meditate मतलब क्या जो ध्यान में लगने वाला है जो अपने आपको isolate करने वाला है ठीक है तो distraction से दूर रखना यह तुम्हारी responsibility है दूसरा कोई तुमको यह नहीं करके देगा ठीक है में चोटे मेरा रूम चोटा है तो उसमें सब लोग रहते हैं बात्चीत हो रही होती फिर भी ऐसे बच्चे भी टॉप कर रहे होते हैं जादा जो रेशियो है ऐसे बच्चों कहें टॉप करने कुछ तो कर रहे होंगे बाई साब ठीक है सो यहां डिस्ट्राक्शन है यहां फोकस है तुम देखो हम मैं बतारों यहां पर मुंबई के पास जब हम लोकल में सफर कर रहे होते हैं तो यहां पर इतनी ज़्यादा भीड़ होती है लोकल ट्रेन में कि लिटरली आदमी जो है ना डिस्ट्राक्शन इतना दरह होगा कि वह जिसका कोई हिजाब नहीं है। उसके अंदर भी लोग नियूसपेपर पट रहे होते हैं। उसके अंदर भी लोग कुछ अपना ऐसा काम कर रहे होते हैं। और वह भिना उत्ने शोरो खुलके अंदर वो चीज़ हो रही होते है। तो distraction के 10 बहाने हो सकते हैं, focus का एक ही, कि तुमको बस focus ही करना है, distraction दस चीज़ों को ध्यान जाएगा, focus में बस एक ही चीज़ पर ध्यान लगाना है, ठीक है, fear, डर होता है यहाँ पर, average वाले के पास डर होता है, और जो outstanding वाला होता है, उसको अस confidence होता है, ठीक है, उसके पास उसको आज समझो, अगर ऐसे टाइम पर भी यह लगता है कि ज़्यादा पढ़के नहीं हुआ ना, तो भी वो डरेगा नहीं, वो उसके लिए तयारी करेगा, और उसको विश्वास है कि उसका उतने span में, वो कर लेगा, उसको पता है कि भाई, यह बड़ा वाला चैप्टर यार, मैं अकेले नहीं जाओंगा, मैं अकेले नहीं पढ़ सकता, मेरे को कोई साथ में चाहिए पूरा टाइम, how is that possible, अगर तुमको टॉप ही करना है, सोच ही लिया है, तो तुमको भाई, अकेले चलना आना चाहिए, ठीक है, विकोज जितना difficult रास्ता होता है, रास्ता जि ये वाली कैटेगरी को नींद से बड़ा प्यार होता है, ठंड का मौसा मैं बहुत जबर्दस नीदा रही है, मैं तो बदाश नहीं कर सकता है, या तो कोई मेरे साथ उठा रहे है, तब मैं पढ़ूँगा, ठीक है, ने तो मैं नहीं पढ़ रहा, अरे मत पढ़ो भाई, ठ ठीक है, सर, एम तो मेरा बहुत बड़ा है, मुझे पाइलट बनना है, या मुझे कुछ देश के लिए कुछ करना है, भाई साथ पहला स्टेप यही है, अभी के लिए तुम्हारा पहला स्टेप यही है, ठीक है, तो अपने आपको कौन सी कैटिगरी में देखते हो, ये A, या फिर A ही लिखता हूं, बट इस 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 बी कौन सी कैटिगरी में लिखते हो, इससे कोई फरक नहीं पढ़ता कि तुम तीन घंटे पढ़ रहे हो, कि तुम दस घंटे पढ़ रहे हो, कोई फरक नहीं पढ़ता है, तुम उस समय को कितनी डेडिकेशन से यूज कर रहे हो, कम टाइम में है ना जादा आउटपुट प्रड्यूस करना लेस इनपुट बोर आउटपुट ये चीज होती है एफिशेंसी और इसी से आता है रिजल्ट ठीक है अब मैं आता हूँ exactly वो पॉइंट जिसके उपर पूरा जो तुम्हारा जितना प्रॉब्लम से ना उन सबका यहां पर solution मैं आपको बता हूँ ठीक है चाहे तुम्हारा अब तक जितना भी पढ़के हुआ मैं नहीं पूछ रहा है कि 10%, 20%, 30, 40, 50 उससे कोई देखो मैं मैं फिलाल कह रहा हूँ कि उसको side में क्योंकि इस point पर अगर इस race की line पर अगर मैं एक बच्चा है जो अपने आपको इस category में रखता है और एक है जो यहां पर है अगर मैं दोनों को कहूँ कि भाई दोनों का preparation अब तक suppose 30% हुआ है सिरफ तब भी जो इस category में आता है ना बी category में वह अपने आपको यहां से भी आगे ले जाएगा चाहिए पांच गंडा पढ़ रहा हो चाहिए तीन गंडा पढ़ रहा हो फिर भी अपने को वहा ले जाएगा बिकॉस यह जो यह जो यह जो चीजे ना मतलब distraction को दूर रखना अपने बस focus रखना फियर को दूर रखना confidence रखना इन सब चीजों की वजह से वह हमेशे अपने आपको आगे ही पाएगा ठीक है और क्यूंकि यह चीजे हैं जो तुमको ज़राती है यह डिस्ट्राक्ट करती है तो ऐसी चीजों के वएसे तुम उस लाइन में कासी पीछे ने जाओ चीकर अच्छा वो लाइं मेरी मेरी situation बहुत खराब है यह वह जनुरी नहीं सकता है बहुत जन जन हो सकते हैं मैं मानता हूं लेकिन क्या वो situation का गाना का कि उससे कुछ होने वाला है क्या वो इंप्रूव होने वाला है क्या तुम अपने parents के लिए अपने घर वालोगे लिए कुछ अच्छा कर पाऊगे क्या एक एक आपको मैं एक line बताता हूं कि जो boiling लेकिन उस वैसी situation वैसी बुरे हालाे तुमारी बिल्ट पेपेन करता है कि तुम soft हो जाओगे उसके अंदर बह जाओगे या तुम अपने आपको मजबूत बनाओगे So it depends on कि तुम कैसे बने हूँ again तो ये बात याद रखना situations कैसी भी हो जो बच्चा अपने आपको ऐसे में भी stand कर सकता है strong बना सकता है उस अंडे की तरह hard हो सकता है उसी की जीत होती है और उसी का ये जमाना भी उसी का नाम भी लेता है तो इसी के साथ इस वीडियों को close करते हैं आयो ये जो message है आप तक पहुचेगा और वो change जो है वो आज से अभी से आ जाएगा और पढ़ना सुरू कर दोगे ये distraction वाली चीजों को अपने आप से दूर करोगे डर को अपने अंदर से भगाओगे और जो actual काम करना चाहिए न वो करोगे अभी से भी अगर proactive हो जाते हो sensible हो जाते हो तो सब चीजें side होंगी और तुम बहुत जबरदस तरीके से focus करोगे यही उमीद के साथ वीडियो को close करता हूँ और आज materials वाला जो वीडियो बचा हुआ है Supervision 3.0 में वो live आज होगा 8 बजे इसी भी हाल में तो आपका जो syllabus है Supervision में हो जाएगा then we will go for the mentees और भी जो भी special sessions है वो आते रहेगे Thank you for watching All the best for exams Jai Hil